स्टार्ट करते हैं वर्ल्ड जोग्रफी और वर्ल्ड जोग्रफी में हम लोग क्या पढ़ रहे थे स्टेट वगरा के बारे में पढ़ लिया था वर्ल्ड जेग्रफी वर्ल्ड जोग्रफी अक्षिली में वर्ल्ड मैप जल रहा है वर्ल्ड मैप वर्ल मैप में हम लोगों ने देखा था स्ट्रेट, लास्ट टेक्चर में हमने स्ट्रेट के बारे देखा था स्ट्रेट, हिंदिम क्या करते है जल संदी, एक बार क्विक रिवीजन कर लेते है स्ट्रेट के बारे में और फिर आगे पढ़ेंगे हम लोग पचे वीजन के बारे में यह रहा हमारा वर्ल मैप यह वर्ल मैप है चल, बता ना यहाँ पर कौन सा स्ट्रेट है, एक नमबर पार्क स्ट्रेट, यहाँ मलक्का, यहाँ सुम्दा, यहाँ तूरस, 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 ठीक है? ओके, यहाँ बास, बास, बास मारता है, यहाँ पर कुक, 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 ठीक है? उसके बाद यह, यह खिल्पिन और टाइबन के बीच में लोजोन, लोजोन और उसके बाद यह, साउथ कोरिया और यापान सुसी मा, सुसी मा, सुसी मा और यह, बीच में शुगारू!. ठिक है предлож? उसके बाद यहां पे ठम्रुज यहां बॉब अल मंदब यहां Phosphorus Triggs Phosphorus यहा Gibraltar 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 यह Lower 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 यहा इस Greenland पर खिसका कप जा है तो यह है Denmark Denmark यहा देविस देविस ठीक है देविस ओके यहां मैगला मैगला और इसके ए रास्ते को क्या करते हैं प्रैक पास ठीक है तो अगर हम देखे तो तोटल कुल अठार जो इस्ट्रेट है वो सारे की सारे हमने कवर कर लिए एक, दो, दी, चार, पाद, चैर, सार, आठ, नौ, दस, ग्यार, बार, तेर, चौद, पंदर, शोल, शत्र, और अठार है यह 18 स्ट्रेट है जिसको हम लोगों ने अच्छे से दीटेल में मैप के साथ पढ़ लिया था यहां पर हमारा रिवी जुन होगा अब हम लोग स्ट्रेट के बाद पढ़ने चल रहे हैं चैनल्स दूसरा हम पढ़ेंगे चैनल्स और चैनल्स के बाद हम पढ़ेंगे channels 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 and channels channels का मतलब क्या channels भी channels भी जल संदी होता है लेकिन channel और straight में क्या फरक होता है ठीक है अगर ये दो water bodies है दो water bodies को अगर कोई पतला रास्ता जोडता है तो उसे हम करते हैं straight लेकिन वहीं अगर दो बड़ी water bodies है उनको रास्ता चोड़ा हो जाता है तुसे हम क्या करते हैं channel उसे हम channel करते हैं और ये straight आस अगरे तो देखते हैं कि वर्ल्ड में कौन कों से famous famous channel है ठीक है तो let me channels channels मैं अप्र ले लेता हूं मैं तुछा रहले में इंडियन उसे में चले जाता हूं तुछे ये ये वरें चानल बाला सुट्संग ये इंडियन शें प्रांच रागे ये यह दिखा रहा है यह है मॉल्डिव नीचे लेकिन मॉल्डिव यहां से यहां तक पुरा है इंडियन ओसियन में मॉल्डिव और उपर यह लक्षदिव पुरा यहां से यहां तक है ठीक है लक्षदिव में यह जो उपर का सेक्षन है उसका उपर वाले में जो सबसे फेमस आइलेंड है कवरत्थी लक्षदिव का कैपिटल कवरत्थी और लक्षदिव में यह जो नीचे वाला पोर्शन है यहां पर एक आइलेंड है, मिनिकॉय, ठीक है, मिनिकॉय, तो कवरती और मिनिकॉय के बीच में भी जगह है, और मिनिकॉय और इस माल्डिव के बीच में भी जगह है, ठीक है, समझ में आ रहा है, ठीक है, यहां से यहां तक क्या है, यह पुरा माल्डिव है, ठीक है, और यह एरिया क्या है यह मीनिक्वाय तो मॉल्डिव और मीनिक्वाय की बीच में जो चोड़ा रास्ता है उसे करते हैं 8 डिग्री चैनल क्या करते हैं 8 डिग्री चैनल ठीक है 8 डिग्री चैनल एक डिग्री चैनल किसके किसके बीच में है मिनी कोई और मॉल्डिव के बीच में मिनी कोई और मॉल्डिव के बीच में और वहीं अगर हम उपर देखें यह है लक्षदीव लक्षदीव और मिनी कोई के बीच में है 9 डिग्री चैनल लक्षदिय और मिनी कोई के बीच में राष्टा क्या है 9 डिग्री चैनल 9 डिग्री चैनल इतना समझ में है यह सारी कहा है यह इंडियन ओसियन में ही है ठीक है अपना लक्षदिव तो अपना ही है और माल्डिव यह भी इंडियन ओसियन में है इंडियन, और शियन, ठीक है, ओके, दूतरा देख लेते हैं हम लोग, ये, अप्डेट, हमने वहाँ लक्षदीप देख लिया, अब यहाँ देख, ये है अंडमान, ठीक है, और ये है निको बार, ठीक है, उपर पुरा क्या है अंडमान, और नीचे क्या है, निको बार, और इधार ये क्या है, ये, ये क्या है, इंडोनेसिया, ठीक है, इंडोनेसिया, ठीक है, इंडोनेसिया, तो देख, ये जो अंडमान और निको बार के बीच में, अन्डमान और निकोबार की बीच में जो जगह है उसे करते हैं 10 डिग्री चैनल 10 डिग्री चैनल और निकोबार और इंडोनेसिया की बीच में जो जगह है उसे करते हैं 6 डिग्री चैनल 6 डिग्री चैनल यह degree degree क्या है यह सब समझ में आ रहा है कुछ जो latitude lines है ना सब आ वही जैसे कि भारत के बीचों बीच से जाती है 23.5 degree वैसे ही यह सब वो lines है इसके बीच बीच से गई हुए है और वो जो चौड़ा चौड़ा रास्ता हो जाता है उसको हम लोग channel करते हैं तो इही के बीच से लाइन गई हुए इसलिए लाइन के नाम पर यह channel का नाम पढ़ गया है बासल में ओके छ़़ड़ी चैनल किसके किसके बीच में निकोबार और इंडोनेसिया देख निकोबार में भी अगर कभी पूछा कि निकोबार में कौन से यहां होता है इंदिरा पॉइंडिरा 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 प और panda एस के बीच में इतना clear है ठीक है माँ पूसता हूं आज्डिग्री चैनल किसके-किस के बीच में है मिनिकोई और मालियो के बीच में 9 डिग्री लग्षदिप और मिनिकोई लग्षदिप कही पार्ट है मिनिकोई लेकिन जैसे अन्नमान निकोबार में अन्यमान उपर है निकोबाड नीचे है वसी लक्ष द्यूप में कावारत्ती उपर है मीनिकोई नीचे है कावारत्ती बसंद में चलो आगे बढ़ते हैं ये इंडियन ओसियन में समझ में आ गया 8 डिग्री चैनल, 9 डिग्री चैनल, 10 डिग्री चैनल और 6 डिग्री चैनल 6 डिग्री चैनल किसके किसके बीच में है निकोबार और इंडिया 10 डिग्री चैनल अन्दमान और निकोबार 8 डिग्री चैनल मीनिकोई और माल्दिव 9 डिग्री चैनल लग्स्तिप और मेनी को है आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कौन-कौन से चैनल है अगर हम अफ्रिका में देखते हैं अरे अफ्रिका के पास वाला सेक्षन देखे हैं तो हमको दिखाई देगा मेदागासकर और मोजामबिक के बीच में मोजामबिक चैनल मेदागासकर और मोजामबिक के बीच में मोजामबिक चैनल कि मोजामबिक चैनल किसके किसके बीच में है मेदागासकर और मोजामबिक मेदागासकर और मोजामबिक उसके बाद अगर हम कहेंगे इधार देखेंगे यूरोप में Northeast में येden इंग्लिस चैनल ये क्या है। व्तरूपर ये है इंग्लेड में तो आजाता है। तो बस लोकेशन यार रना चीए यी English channel कहाँ पर है English channel कहाँ पर है ना सम्झे आई इसी English channel के इधर था ये ये इसको हम क्या करते थे जो पतला सहाह रास्ता है ये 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 डूर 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 इस्ट्रेट ठीक है दूर स्ट्रेट यही था बतना रहता दूर इस्ट्रेट इसना क्लियर है इंगलीस चैनल को पार करने वाली वाली महिला कौन थी ? आरति-सा यह है इनोंने 19 साल की एज में इन्य साल की एज में इंगलीस Чैनल को टायर कर के पार क्या थी और हमारी यहां लड़िकों को पानी उतरने से डल लगता है तो इंग्लिश चैनल को टैर कर पार करने वाली पहली महिला आर्थी साह ठीक है तो यह थे जो फेमस फेमस चैनल्स थे उनके बारे में हमने देख लिया अब एक बार मैं यहाँ जो मेजर मैप है यहाँ पर पूछ रहा हूं तू बताना कौन सा चैनल है ठीक है बता यह मोजांबीक यहाँ इंग्लिश चैनल ठीक है ओके तो रहसे यहाँ रिमूब कर देता हूं हाँ ठीक है बता यह और यह बीच में इसके ऊपर और यहाँ दस और अगर मैं यहाँ नीचे चले जाओ यह वाला सेक्षन में ठीक है तो आठ नौ दस चै आठ नौ दस चै आठ नौ दस चै मोजांबीक और इंग्लिश मोजांबीक और इंग्लिश ना समझ में आ गया अब हम समझते हैं कि दुनिया में जो फेमस फेमस कैनल्स हैं कैनल्स देख दुनिया में तुझे मोज्ट फेमस चार कैनल्स के नाम याद रखने हैं एक पीजियेस्ट स्वेच कैनल स्वेच कैनल दूसरा याद रखना है तुझे पनामा पनामा के नार तीसरा याद रखना है कील और चौथा याद रखना है क्रा इसमें से क्रा सबसे मॉडर्न है लेकिन अभी बना नहीं है यह कंप्लीट नहीं हुआ है नौट्च समूदर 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 नौट्च समूद Mediterranean Sea तो देखे यह है यहां से जाता है और यह यहां तक है स्वेज कनाल इसकी खासियत क्या है यह man-made है इसे इंसानों द्वारा जमीन को काट करके बना गया था ठीक है man-made man-made यह दुनिया की सबसे BG-est man-made कनाल है ठीक है BG-est BG-est मतलब यहां से बहुत अधिक अमाउंट में क्या होता है ट्रेड होता है सिप से यहां से जाती है अगर यह कनाल नहीं बना हुआ था जब यह कनाल नहीं बना हुआ था तो अगर हिंद वहां सागर से इंडियान ओसें से इसी सिप को जाना रहता था वह यहां से यहां जाती थी यूरोप और यहां से यहां तक जाने में इनको 7000 किलो मीटर का क्या टाय करना पड़ता था डिस्टेंस टाय करना पड़ता था लेकिन यह कनाल बनने के कारण यह स्वेज नहर बनने के कारण अब यहीं से यह लोग लाल सागर से कहां चले जाते हैं Mediterranean से Europe के अलग-अलग हिस्सों में चले जाते हैं जिससे इनका 7000 km का distance क्या हो गया reduce हो गया इसके बनने की वज़ा से कितना 1000 km का distance reduce हुआ 7000 km distance reduces distance reduces पासवज में यह कहाँ इसके स्वेश कनाल के नॉर्थ में कौन सा C है Mediterranean C ठीक है Mediterranean C Mediterranean C स्वेश कनाल के नॉर्थ में कौन सा उसका ठीक है या कौन सा पोर्ट है पोर्ट साइड यह याद रखना कई बार पूछा है पोर्ट साइड इतना क्लियर हुआ अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट पनामा के बारा में समझते हैं पानामा जो कनाल है पानामा कनाल वो पानामा कंट्री में है पानामा कंट्री में अब देmmskli solo ये देक्राइए जो हम साउथ अमेरिका पड़ रहे थे यह Central America पढ़ रहते हैं, तो Central America में हमने देखा था Panama, Panama Country के बारे में, और यह Panama, यहां से ले करके, यहां तक, यह लेक को, यह कनल को बना गया है, ठीक है, यहां से ले करके, यहां पर, अब देख, यह जो है, यह है, यह एक लेक है, क्या नाम है इसका? गाटन लेक, गाटन लेक, ठीक है, इसका नाम है, गाटन लेक, गाटन लेक, इस गाटन लेक के होने की वज़े से, गाटन लेक की होने के वज़े से, यहां का, एक इधर भी लेक है, एक यहां भी लेक है, तो यहां के, जो लोग थे हैं, उन लोग को क्या करना पड़ा, मैंने पहले बता था कि यह पूरा का पूरा एरिया कैसा है पहारी एरिया था ठीक है पहारी एरिया था तो इसको पूरी तरीके से काट करके बना पाना बहुत मुश्किल था इसलिए इस पनामा लेक पनामा कैनाल को बनाने के लिए इन लोगों ने ऐसा स्टेप नुमा बनाया बस κάνो है। यह है समूदर, यह समूंधर, यह जमीन है और यहां पर लेकशेह और यहां से उٹ गया और समुंधर तो यह लेवल तक यह फूरा कैसे काष़े। अगर ऐसे काथते एकना तो इनको बहुत महनत लगे। और फूरा का फूरा क्या है पहाड है तो यहां से सब का सब उड़ा पाना नामुम्किन खा इनके लिए ठीक है तो इल लोगों ने इसको कैसे बना है step new बना है मतलब कि यहां सकाटा फिर यहां फिर यहां सकाटा फिर यहां यहां ऐसे सकाटा है तो इसमें क्या रहता है कि इसमें locking system लगा दिया गया है locking system अभी मैं तुझे समझाता हूँ कि ये काम की तरीके से करता है रहले ये है Panama पनामा पनामा कनाल कैसे काम करता हूँ बताओं तो इसके बारे में समझ यहाँ जब पनामा कनाल नहीं था ठीक है जब पनामा कनाल नहीं बना हुआ था तो अगर अमेरिका से किसी ship को किसी ship को यहाँ जाना पड़ता था इधर Canada side में ठीक है या इस side में आना पड़ता था या Pacific Ocean में पार करके कहीं इधर जाना पड़ता था ठीक है जापान वगर हमने इसको यहां पर काट करके क्या बना दिया गया कैनाल बना दिया गया ठीक है कैनाल की वजह से इनका 5,000 km इरिया रिडियूज हो गया अब यहां से फटक से लोग कहा चले जाते हैं उधर पैस्ट्रि कोशन में घूज जाते हैं और उदर से जापान, चाइना या इंडिया जहां जाना रहे आराम से जा सकते हैं तो पनामा जो पनामा कनाल है यह किसने किलो मेटर के एरिया को रेडूस करता है पांच जार इनको जब यहां जाते थे थे न तो यहां पंदरह दिन लगते थे पंद्रह दिन जाने में ये 5000 किलोमेटर को एरिया कवर करने पर अब यहां से यहां इनको मात्र दस घंटे लगते हैं तो सोच लिए 15 दिन और 10 घंटे 15 दिन और 10 घंटे में कितना फरक है तो जाहिद से बात है जब तुम्हें इतनी सुहिदा मिल रही है कि इतना जल्सदी तुम्हेंहां से चले जा रहो लोग करी कि यहां पनाम का जो ओनर होगा वहं पैशा भी दबा ले आए वहाया कि पेजा है पनामा के इस किनाल से पनामा देश को एक-एक दिन में कम से कम 6 6,70qué करोड रुपय का एक दिन में 6-7 करोड का इंकम होता है जैसे कि यह लोग कैसे करते हैं यहां से अगर कोई ऐसा ऐसा शिप जा रहा है जो माल से भरा हुआ है जैसे कंटेनर भरा होता है ना कंटेनर पर कंटेनर वाला शिप है तो इस लोग पर कंटेनर-बर कंटेनर कुछ जो है कि 50 डालर या 100 डालर लेते हैं पर कंटेनर । कंटेनर भरे होते हैं तो जब उन सबका ओवरल निकालेगी और रुपय में कनवर्ड करेगी तो तुझे इस कंटेनर वाले शिप का आप्रॉक्समेट्री तीन करोड रुपय आएगा तीन करोड रुपय यहां से हुझे टोल टेक्स वगारे देना पड़ेगा तर तूल लेकर जा सकती है ठीक है और ऐसा नहीं कि खली यह कंटेनर वाली सिप भी जा रही है तूल सिप भी जाती होंगी जहां पर आदमी घूमने जाता है जो बड़ी-बड़ी सिप होती होती हông उसे गुण सिप करते हैं जेक यह है तो इसे हम क्या करते हैं कंटेनर से कंटेनर से आदेक्सिर अर यह जो राता है इसे हम क्या करते हैं भूजशिक कंटेनर शिप और कूज शिप दोनों से ही पनामा को कमाई होती है इस पे देख रही एक कंटेनर रखा हुआ है फॉट फॉट बॉक्स जैसा लग रहा है ना यह सब कंटेनर है देखा ना तो यह कंटेनर एक एक कंटेनर का अगर वो 50 डॉलर भी चार्ज करता है तो कंटेनर रहते हैं और जब वो इसका पैसा निकालेगी तो तुझे इंडियन रुपीज में अप्रॉक्समेटली तीन करोड के आसपास रुपे आता है ठीक है तीन करोड और वहीं अगर यह खूज सिप रहता है तो खूज सिप में वो पर परसन धाई सो से दो सो डॉलर लेता तो इससे भी जो इसकी कमाई हो जाती है अप्रॉक्समेटली तीन करोड रुपे चार करोड रुपे एक दिन में कमाई होती है ठीक है एक दिन में कमाई होती है तो इससे अगर तू पनामा देश की एकोनोमी देखेगी न तो साल भर में साल भर में यह लोग कम से कम पच्च पचास हजार करोड रुपया कमा लेते हैं समझे रहे साल वर में 50,000 करोड तो कितना पायदा है इनको इस जो है कि कैनाल के जरीए पनामा कैनाल से अब समझते हैं पनामा कैनाल जो है यह की तरीके से काम करता है मैंने बताया कि यह पहाली एरिया होने की वज़े से इसको पूरा भूद पाना थोड़ा मुश्बिल था इसलिए इसको कैसा बना गया है स्टेप शिली नुमा करके बना गया है तो देखाई दे रहा है अब जैसे इधर क्या है समुंदर है नीचे यह है सी और इधर भी है सी इधर भी है इसका तो लेबल सेम है नीचे से लेकिन उपर में यह क्या है तेरा यह है गाटन लेख राटन लेख ठीक है उपर है यह राटन लेख राटन लेख जहां जो कुछी भी तरीके से तुझे इस लेख तक पहुचाना था तो पहाडी एरिया होने की वज़े से पुरा का पुरा जो सीस्टम में इसे भुदा नहीं जा सक्काता इसके लिए इन लोगोंने क्या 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 कि इसको ऐसे सीडी नूबा बना दिया है और इसमें लॉकिंग सिस्टम लगा दिया है यानि कि जब जहाज इसमें रहेगी तो इसका पानी क्या करदेंगे प्रेशर मारके कम करदेंगे इसमें भर देंगे तो यह पानी किसके लेवल में आ जाएगा इस समुंदर के और जहाज किसमें चली जाएगी इसमें और इसका फाटक बंद कर देंगे और फिर इधर से प्रेसर मारेंगे और यह पानी भरने लगेगा और यह पानी भरने लगेगा तो जहाज भी आटोमेटिक उपर आने लगे और जब यह दोनों का पानी लेवल सेम हो जाएगा तो जहाज इसमें चली जाएगी इसका फाटक बंद कर देंगे और फिर इसी तरीके से जो है इसमें से प्रेसर मारेंगे इधर और इसका भी पानी उपर उठने लगेगा और जब इन दोनों का level same हो जाएगा तब जहाज इसमें चली जाएगी और इसका फाटक बंद कर देंगे और इस तरीके से इसमें से जहाज इसमें चली जाएगी और same यहाँ पर क्या करते नते हैं एक पर देख ले, तब तुझे समझ में आ जाएगा, पनामा का लोकिं स्टम कैसे काम करता है। यह है अट्लांटी कोश्यन, अट्लांटी कोश्यन में से यह गया ही दर अब यह सब जो है, यहां से प्रेशर मार रहा है उपर यह सिसम आ गया, अब यहां से प्रेशर मार रहा है इसमें इधर भर गया, फिर इसको बढ़ा देगा यह गाटन लेक में, और गाटन लेक में सीधा आगे आ जाएगा, आगे यहां पानी रेड्यूस करेगा, इसके पानामा कनाल कैसे बना हुआ है तो लॉकिंग पैटर्ण पर पेस्ट है पासंद में उसमें चार ओप्शन दे देगा जैसे कि कहेगा स्वेज कनाल है करा कनाल है किस वज़े से डिफरेंट है यह समझ में आ गया यह क्या लिख हुआ है कि पहले यह किस पर बेस्ट है बेस्ट अन लॉक लॉकिंग शिस्टम दूसरी बात यह कि इतने किलो मेटर का एरया रिटूट कर देता है रेटूस के पाइट हाँगए पैनामा कनाल है उसके नोर्थ में उसके नोर्थ में कौन सा लेख है गाटन लेख, ठीक है, गाटन लेख, गाटन लेख, कहेगा वो किन दो समुद्रों को जोडता है, तो एक तरफ है अटलांटिक और दूसरे तरफ पैसिपिक, ठीक है, अटलांटिक और पैसिपिक, इधर क्या है ये पैसिपिक है, ठीक है, पैसिपिक और इधर है अटलांटिक ठीक है, प्लास्टिक और अटलांटिक, बस वाज़ वाईज, तो यहाँ फिर मैं देख जेता हूँ, यह एरिया तेरा नीचे वाला क्या हो जाएगा यह, प्लास्टिक पी लिखतू समझ में आ जाएगा, पी और यह हो जाएगा, अटलांटिक, इना क्लियर है, ओके, ठीक है, आगए बढ़ो, कहाँ, और कि इसके देश को क्या फाइडा होता है कि नहीं होता है, प्रेश का चीन में आ बना जाता है, तो पनावार्पा कंनाल को बनाने की जम्यदारी पहले फ्रांस नहीं दिया था लेकिन फ्रांस बना नहीं पाइज, फिर यूशो को यहाँसे बहुत पायदा होता है क्योंकि USA का जो trade है उस्थे देशों के साथ ज्यादा होता रहता है तो USA को आने जाने का खर्चा बचेगा ने बचेगा अगर बना लेगा तो तो इसलिए USA ने help करके इसे पूरी तरीके से बनाया तो किसकी help से बना और इसकी economy को देखते हुए यहां सी इतना कमाई हो रहा है चाइना ने भी एक चाल चली चाइना ने भी चाल चली कि यहां जैसे पनामा ने बनाया है क्योंने मैं उसके आज फडोसियों को funding करूँ और भोलू तुम लोग भी बनाओ तो यहां पनामा ठीक है और यहां है निकारगुवा उसने फेहले कोस्टारीका के पास यहां लेकिन कोस्टारीका के पास कία था फूरा क फूरा पहाड़ी एरिया था खुरदमे लाय dak खुछ नहीं था ठीक है लेकिन यहां पर भी क्या था पीष में लेक है लेक अभी मैं दिखाता हूं दिखे मैं यह है निकारगुआ देख कोस्टारिका में तुझे कहीं पर देख रहा है कोई लेक दिखाई दे रहा है नहीं लेकिन यहां पर देख यह है निकारगुआ में है लोगो यह लेक है अगर यहां से कार देता इसको और इसको यहा तो चाइना ने वही सोचा कि मैं निकार गुवा में क्या बना दू चाइना ने फंडिंग करी लेकिन चाइना की जो कंपनी यहां पर वो कंपनी हो गई दिवालिया और इसका यह प्लान धरा का धरा रगया तो फूस्ता है कि चाइना का अरे यह पनामा का कॉम्पूटेटर केनाल कौन सा देस बना रहा था निकार गुवा बसमझ में है लेकिन क्या हो सफल हुआ ने शक्सेस नहीं हुआ ठीक है तो यह समझ में आ गया पनामा समझ में आ गया ओके आगे बढ़ते हैं और समझते हम लो आगे किनहर कनाल जो है वह नेचुरल है इसको इंसानों नगए बना ए जर्मनी में है यह यह कनाल जर्मनी में है ठीक है यह नेचुरली है अगर पूछेगँ खल्य ऐसे पूछा कि दुनिया का सबसे BGS canal कौन सा है और उसमें ये चारो canal दिये हुए है जैसे एल है स्वेज है पनामा है और ननःब दौडब है तो अगर सिरे पूछा है BGS canal तो मारना कील canal पर लेकिन अगर पूछेगा कि man-made BGS, तो मारना स्वेज़ पर, बसंच में, तो यह कौन से देश में है, जर्मनी में, क्या यह man-made है, और यहाँ सबसे अधिक यहाँ पर trade होता है, पूरा European जो country है, अब अमेरिका है, सब यहीं से trade करते हैं, इसलिए यह world BGS है, नेचुरल कनाल में, world BGS, लेकिन अगर पूछ लिया, तो man-made world BGS कनाल तो, स्वेज कनाल, स्वेज कनाल, ठ Secret, स्वेज कनाल के बारे में यह दखना, फूस्ता है कि, world longest कनाल, तो option में दिया रहेगा, स्वेज कनाल, हील कनाल और पनामा, तो उसमें मारना स्वेज, लेकिन अगर तू Google सेच करेगी, world longest कनाल, तो तूझे चाइना का grand कनाल मिलेगा, करका है लेकिन option में जब question देखेगी तो question में grand canal नहीं रहेगा ठीक है और T option पे रहेगा none of the वर्फ तो none of the वर्फ मत मारना उसमें रहेगा switch canal switch canal को ही मारना पसंज में यह बत याद रखना में में आ गया हुआ है हम लोग समच्छे है क्रा कनाल के बारे। प्रा कनाल क्रा कनाल थाई-लेंड में बननेवाला था लेकिन बना नहीं हम से बनने के लिए लेकिन नहीं थाई-ले -, और आइलेंड का यह जो पतला हिस्सा है इसे काट करके यहाँ पर क्रा कनाल बनाने की कोछिस की जा रहे थी चाइना ने सोचा कि अगर मैं यहाँ पर इसे क्रा कनाल को बना दूँगा तो मुझे जो स्ट्रेट अफ मलक्का से जाना पड़ता है और मलक्का में इंडियन नेवी अंडवान सी में हमारा ही पुरा जबदबाः रता इंडिन नेवी रहती है तो मैं इसे पाइपास कर सकता हूँ शिधा यहीं से निकल जाOWNगा ठीक है सीधा यहां से निकल जाओंगा और यहां पर अपनी नेवी लगा दुनगा तो इंडियन नेवी के साथ इधर सामना कर लेंगी और मैं यहां से निकल जाओंगा लेकिन क्रा कनाल को जैसे ही बनाने के लिए प्रफोजल आया वहां के जो सब environmentalist उन लोगों ने जो की protest करना शुरू कर दिया और जिसकी वज़े से ये क्रा कनाल नहीं बन पाया तो क्रा कनाल का proposal कौन से country को मिला था island में island तो क्या है ये कायेगा कि सबसे modern है कनाल कौन सा था modern क्रा है ये जो modern उसे करते है आधुनिक जो बहुत अभी भी बनाओ ठीक है रिसेंट्टी कोई शी चीच का बनता है तो उसे modern करते है तो modern करा है इतना समझ में आँ हलो ये सारे के सारे कैनल से समझ में आ गया है कितने कैनल देख लिया हमने कौन-कौन से क्रा, स्वेज, पनामा और कील कनल कहां है जर्मनी क्या वो नेचुरल है या मैनमेंट है मैं यहां question बोट करता हूं खुछ जैसे कहेगा की world world longest कनल कनल क्या होगा स्वेज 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 world longest कनल में स्वेज आएगा पासज में आए यह रहा हमारा पूरा का पूरा कनल स्वेट और चैनल आज की लिए इतना रखते हैं पाकी की स्टोरी हम लोग नेकल यह एग यहाग फेज Hollywood क्या